तो जो की कटाई भी हो चुकी है पूरी और अब मा गोबर फिला रही है खेत में तो यह गोबर अभी अभी भावी ने डाला है तो भावी करिया गोबर डालने का काम और तो हम लोग पौँच चुके हैं पानी के शुरत के सामने तो हमारी पाहरी भासा में इसे कुण सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा परिणा मैं जोदी नेगी स्वागत करती हूँ आप सभी का देव उमी उत्तरगन के पौड़ी गडवाल वे मेरे छोटे से गाउं रॉली गाउं से तो आज के ब्लॉग के सुराथ हो चुके खुब सवेरे के साथ और अभी हो रहा है टाइम सुबा के साड़े नौ बच चुके हैं और अभी आये हैं हम अपने खेतों में जोग की लवाई करने तो आज कल हमारे यहां जोग कट रहे हैं खेतों में और जोग भी पक चुके हैं जैसकि चैत का मेना खतम हो चुका है और बैसा का मेना स्टार्ट हो गया तो बैसा तो जो की बालिया रखने के लिए मा ये देख सकते हैं छोटा सा बरतन लेके आई है इसे हमारी पाहडी भासा में वोडगु बोला जाता है तो इस साल देख सकते हैं छोटे छोटे जो हो रहे हैं खेतों में तो बारिश ना होने की वज़े से ये देख सकते हैं इतने छोटे तो इसलिए हम बड़ा बरतनी लेका है चोटा सही लेके आए हैं और मा देख सकते हैं दोनों काम साथ में करी है जो कि लवाई भी और साथ-साथ में खित को खाली भी करी है घास भी काट रही है तो जो कि घास को हमारी पहाड़ी भासन में चिलाओ बोला जाता है और यह बहु जो कि लवाई का काम करना और जल्दी जल्दी कर लेते हैं काम खतम और फिर धूप भी होने वाली है थोड़ी देर में तेज धूप लगती है हमारे पहाड़ों में फिर घर चले जाएंगे कराता है में खेट के जऊ भी कार दिये हैं और भावि अभी गोबर लेके आ रही है खेट में तो आप सो इसकेट में हम जंगो रबेंगे तो आज बावी भूबर फैंक देगी तो पूरा खेट खाली कर दिया है हमने तो जितने जोग को खेट में बनाना था सारे माने बना के ओड़के में डाल दिये हैं काट के और अभी मा घास का भारा लगा रही है तो यह जो जो जोग का चिलो है इसको आप छानी में ले जाएंगे भेंश के लिए तो मा इसको भारा लगा रही है अभी तो उस साइड भी है दो चार पूला तो उसको भी लेके आएगे मा और फिर यहाँ पे लगाएंगे पूला और अंशु देख सकते हैं नानी की मदद कर रहा है उस साइड हरे हरे जो थे तो वो हमने पूला बनाने के लिए काट रखे हैं तो उनको हम घर पर जाके बनाएंगे और अंशु लेके आ रहा है इधर अभी इधर आओ नीचे रखो नीचे रखो सारे गिरा दिया आपने नीचे रख दो बिटा मा गोबर फिला रही है खेत में तो ये गोबर अभी भावी ने डाला है तो भावी करिया गोबर डालने का काम और मा इसको फिला रही है खेतों में तो इसमें कल जंगुरा बोएंगे तो अभी करना पड़ेगा गोबर फिलाने का काम और कल सुबह भावी तो सुबह आ जाएगा पांच-छे बजे तो सुबह सुबह कोण फिलाएगा तो इसलिए अभी फिला रही है मा गोबर को यह बिल्कुल पत्ते वाला गोबर है आदा गोबर आदा पते बुनास के पत्तों के साथ मिला के इसको अच्छे से फिला रहे हैं खेत में फेलाओ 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 जिंटफेलाओ फेलाओ ठीज़ को फेलाओ गोबर ले सिधर आ तो अब चल रहे हैं घर तो मा इसको छानी में लेके जाएगी घास को अंचिका हाई कर रहे है हैं अंचिका तो अभी जारी उम्में पानी लेने छोया में तो आपको छोया भी दिखा के लाते हैं हमारे पाहड में कैसे छोया पंदेरा होते हैं यह देख सकते हैं यहां हमारे खेतों के बीचो बीच यहां पर दीबा मा का मंदीर भी है और मंदिर के चारता मांच के पेड़ा तो काफी टाइम से कोई post inlandeteem इन उन चल रहा है तो इन वाले की दिया है जंगेड़ा और इस में अभी गोबर की छटाई कर रखी है देख सकते हैं पूरे गोबर में और कल सुबह यहां पर जंगरब होएंगे तो हम लोग पौच चुके हैं पानी के शुरत के सामने तो हमारी पहारी भासा में इसे कुंड बोला जाता है और यहीं से घरों के लिए पानी ले जाये जाता हैं और यह ना बिल्कुल प्राकर्तिक स्रोत है पानी का बिल्कुल जमिन के निचे से निकल रहा है और ऊपर देख सकते हैं बांच की पेड़ है और यह बांच के जोड़ों का पानी भी बोला जा सकता है इसको और सामने से भी पूरा आ रहा है निकाल रखी है पूरा पानी और इस कुंड में जाके कठा हो रहा है और इस रोध के पानी की एक बहुती खास बात है यहाँ पर गर्मियों में पानी ठंडा रहता है और ठंडियों में पानी गरम रहता है यहाँ के पानी की और तो पानी भी हमने भाल लिया है और अब चलते हैं घड़ माँ उठाई नहीं पारे सर पर नहीं उठाण है माँ तो मा ने डिनर बनाना भी शुरू कर दिया है तो सामने तो पर रोटिया बन रही है और इस वाली कड़ाई में बन रही है आलू और मटन की सब्जी इस कुकर में बना रहा है मटन सामने पहाडी चूले पे महस के लिए पिंडा उबल रहा है तो कल सुबह नियार के लिए पिं तो मैं आर अंचो तो आग सेख रहे हैं जा तो सामने पैट के कि हमारे पाड़ में अभी ठंड जा रही है और बाहर तो बहुत कडाकी की ठंड हो रही है शुबव शाम तो ठंडी लगालो हमारे पहाड में और इस व्लोग को भी ही पर शमाप कर देते हैं और अगर आज का व्लोग थोड़े से भी पैसंद आया हो तो लाइक शेयर और कमेंट करें और साथ में जो चैनल पर नहीं हैं चैनल को भी जुरूर सब्सक्राइब करें मिलते हैं फ्रेंज किसी नेक्ट अच्छी से वीडियो में तब तक के लिए बाई